Hello friends, welcome back to my YouTube channel live life with Rachna. तो आज जब मैं उठी हूँ ना सुबह तो बहुत ही अच्छा मौसम था, एकदम क्लियर था वेदर, बिल्कुल भी फॉग नहीं था। तो अच्छी धूप निकलने वाली है ऐसा लग रहा है आज दिन में। और सुबह की चाय बन गई है यहाँ पर, तो अदरक वाली चाय पीऊँगी सबसे पहले तो। और कल जो घी निकाला था वो मैंने यहाँ चढ़ा दिया है, क्योंकि कल मैं छान नहीं पाई थी तो ये जम गया था, तो फिर से मेल्ट करना पड़ेगा। यहाँ मिला लिया है गुड़ का पाउडर। तो चलिए सबसे पहले तो चाय पीती हूँ चलकर। तो फिर आपको पूरे दिन का ब्लॉग शेयर करती हूँ, डेली रूटीन। और आपको अच्छा लगता है लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दिया करिए। और बस यहाँ पर मैंने भोजन पानी दाना दाना पानी सब डाल दिया था गिलहरी के लिए, और ये भी मेल्ट हो गया है यहाँ पर। तो इसको छान लूँगी। आजकल ना घी बड़ा अच्छा निकलता है, और ये 10 से 12 दिन का घी है, मतलब मलाई इकट्ठी हो गई थी तो बहुत ही अच्छा निकला है। इसके बाद ना मैं ये कुछ कपड़े निकाल रही हूँ यहाँ पर, वुलन कपड़े हैं, और ये कपड़े ना यूज़ में नहीं आते हैं और है बहुत अच्छी कंडीशन में। तो मैंने सोचा अपने हाउस हेल्पर को दे देती हूँ, कोई पहनता नहीं है, मैं भी नहीं पहनती, बच्चे भी नहीं पहनते, तो वो पहन लेगी। और वैसे तो उसको ना लूज़ होंगे मेरे, वो तो बहुत छोटी दुबली पतली सी है, पर यह है कि कोई ना कोई उसके घर में पहन लेगा, उसके बच्चे हैं, हस्बैंड है, कोई तो पहन ही लेगा, यूज़ हो जाएंगे, मतलब अच्छी कंडीशन में है। और यहाँ दीवान पर मैं चादर इसकी चेंज कर रही हूँ। चेंज क्या मतलब इसका ये है कि जो ये चादर मैं बिछाती हूँ ना, इसको धोकर इस जब सूख जाती है तो यही बिछाती हूँ, क्योंकि ये मुझे बहुत अच्छी लगती है। और ये सेट में है, इसमें पांच कुशन कवर भी हैं, मसनद है। तो जब ये सूख जाती है तो मैं इसको ही बिछा देती हूँ, मुझे ये बहुत पसंद है, तो इसी चक्कर में मैं ना दूसरी <laughs> नहीं बिछाती हूँ। तो बस ये सब साफ़ सफाई घर की हो गई थी, डस्टिंग वगैरह, तो यहाँ शूट नहीं किया है। इसके बाद मैं किचन में आ गई हूँ और ये बन रहा है आंवले का जूस। तो ये तो मेरा डेली का रूटीन है, तो हेल्दी ड्रिंक मेरा ज़रूर मैं पीती हूँ इसको। और जिस दिन नहीं पीऊँ ना तो कुछ मिसिंग सा लगता है, अब तो आदत इतनी ज़्यादा हो गई है इसकी। तो बस अभी यहाँ आंवले का जूस पीऊँगी। और बाहर धूप एकदम से खिल गई है, सुबह लग ही रहा था ऐसा। तो बस यहाँ पर मैंने आंवले का जूस अपना फिनिश करके आ गई हूँ मेथी लेकर। तो मेथी यहाँ मैं साफ़ कर रही हूँ पत्ते इसके आ, क्योंकि इसकी ना डंडी बहुत बड़ी बड़ी होने लगी है अभी पकने लगी है मेथी। आ, तो इस लेकिन अच्छी बहुत लगती है मेथी की सब्ज़ी मुझे। किसी भी तरह से मेथी खाना अच्छा लगता है। यहाँ साफ़ हो गई थी मेथी। और ये देखिए मैंने ना यहाँ पर क्या फैला रखा है। साड़ी में मैं फॉल भी लगाती जा रही हूँ बीच बीच में तो और काम भी करती हूँ और बीच में।
लो ये ले जाओ कपड़े। उलन सारे काम आएँगे हैं?
को ले जाएगी शाम को ले जाएगी।
ले जाओ अभी।
अभी दो चार का काम है काम करा ही नहीं अभी।
हैं? हाँ तो क्या हुआ रख देना।
ठीक है चलो बाय।
देख लेना काम आ जाएँगे तुम्हारे।
आज क्यों नहीं आ जाएगी?
हैं? नहीं कुछ मतलब लूज हो सकते इसलिए।
क्यों नहीं आएगी? हाँ हाँ।
तो मैं बोल रही थी कि मैं फॉल इसी तरह लगाती हूँ मतलब एक साथ नहीं लगाती हूँ। जैसे ही फ्री टाइम मिलता है बीच बीच में ये भी लगाती रहती हूँ और भी काम मेरे होते रहते हैं। और हाथ देखिए कितने ड्राई हो रहे हैं, मैंने अभी इसमें देखे वीडियो में बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि मेरा हाथ ना पानी में रहता है, एक तो हमेशा साबुन से धोती भी रहती हूँ कई बार तो बहुत ड्राई हो जाता है, स्किन वैसे ही मेरी बहुत ड्राई है। तो यहाँ पर ना आज मैं लंच में कुछ ऐसा बनाने वाली हूँ जो कि झटपट से बन जाता है और बहुत ही टेस्टी। तो आलू का पराठा बना रही हूँ। तो आलू का पराठा वैसे तो बहुत ही कॉमन सी डिश है, सभी घरों में बनता है, लेकिन हो सकता है मेरी recipe थोड़ी सी आपको डिफरेंट लगे और अच्छी लगे तो ज़रूर ट्राई करिएगा। पूरी recipe मैंने यहाँ पर शेयर करी है। तो आलू उबलने के लिए रख दिया था और ये मलाई भी मैं निकाल रही हूँ। तो देखिए मलाई ना आज पहला दिन, पहले ही दिन की है, क्योंकि अभी कल ही तो घी निकाला है इसका। तो बिल्कुल फ्रेश मलाई निकाल कर दस दिन जब हो जाते हैं तब मैं फिर इसका मक्खन निकाल कर घी निकाल लेती हूँ और तब तक इकट्ठी करती रहती हूँ। तो फुल क्रीम जो दूध आता है निकाल कर रख देती। इसके बाद ना यहाँ पर करना क्या है मैं आपको recipe बताती हूँ पूरा। थोड़ी सी मेथी उसमें ले ली थी साफ़ करके धोकर उसको यहाँ चॉप कर लेना है, बिल्कुल महीन महीन चॉप कर लेना है। तो पूरी मेथी इस्तेमाल नहीं करनी थी। तो और ना बहुत फाइनली चॉप करनी है यहाँ पर मेथी। आगे मैं बताती हूँ कि क्या करना है इसका। तो बस ये ना निकाल लिया था मैंने एक बर्तन में और इसमें ना मैं आटा मिलाऊँगी गेहूँ का। तो एक कटोरी आटा मिला दिया था इसमें और अभी इसमें नमक मिलाकर गूंध लेना है इसको। तो ये इसी में मैं आलू भरूंगी। तो इस आटे में मेथी डालकर ना ये बहुत ही टेस्टी बनता है आलू का पराठा। कभी ट्राई करिएगा, आपको अच्छा लगेगा। तो सर्दियों में ना इस तरह से कई चीज़ें होती हैं, कई ऑप्शन होते हैं। तो बस ऐसे ही थोड़ा बहुत चेंज करके बनाती रहती हूँ, तो खाने वाले को भी अच्छा लगता है। और इसके बाद ये गूंद गया था आटा, थोड़ा सा गीला ही लगाते हैं, तो ऊपर से ज़रा सा ऑयल डाला है, ऑलिव ऑयल मैंने बहुत ज़्यादा नहीं डाला है। और बस अभी इसको रख दिया है रेस्ट के लिए। तो ढककर इसको यहाँ रख दूँगी मैं आटे को।
तो अभी मैं आ गई हूँ नहा धो के। तो अभी काम हो गया है, सारा लंच बचा है। तो लंच में ना आज मैं आलू का पराठा बनाने वाली हूँ, बहुत ही टेस्टी सा, और आप लोगों के साथ पूरी recipe भी शेयर करूँगी, तो देखिएगा ज़रूर, बहुत ही अच्छा बनता है। और आटे में मैं थोड़ी सी मेथी भी मिलाऊँगी और आलू और प्याज का बनाऊँगी बढ़िया सा पराठा, और साथ में बनाऊँगी रायता बूंदी का। तो चलिए बस चलते हैं किचन में। और हाँ, आज मैंने ये पहना है फुल कुर्ता, सिल्क का है तो इसमें ठंडा नहीं लगता है, फुल है ये, गर्मियों में तो बिल्कुल भी नहीं पहना जाता है। तो ये सारे ना मैंने कपड़े लेके सिलवाए थे इस तरह के, ये देखिए पूरा इस तरह की ना मैंने ये चुन्नी ली थी, ए, आ, मतलब दुपट्टा था ये, उसको यहाँ कट करके लगवा दिया है और इसका एक दुपट्टा, तो ये है इसका दुपट्टा, ये देखिए। तो यही कपड़ा मैंने लगवाया है इसमें कुर्ते में, इस तरह का है।
तो मैं आ गई थी अब किचन में और lunch का टाइम हो रहा था। तो ये आलू मैंने छील लिए थे, तो अभी ना थोड़े से गर्म है ये, तभी इसको मैश कर लेना होता है, नहीं तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाती हैं। तो हाथ से ही कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं था। तो अब देखिए इसमें मैं क्या-क्या मिलाती हूँ। सबसे पहले तो यहाँ प्याज कट कर लेती हूँ, तो महीन महीन प्याज को चॉप कर लेना है यहाँ।
अंधेरे कभी सुख कभी दुख, यही जिंदगी है। पतझड़ का मौसम घड़ी दो घड़ी है।
तो दो प्याज मैंने यहाँ पर आ, कट कर ली थी, एक हरी मिर्ची डाल रही हूँ, तो एक ही मिर्ची डालूँगी तो क्योंकि और भी मसाले में जाएगी अभी मिर्ची। और यहाँ धनिया भी कट कर लिया था, तो धनिया बहुत ही अच्छा लगता है इसमें, ज़रूर डालिएगा हरा धनिया। तो ये भी मैंने कर लिया था यहाँ महीन चॉप। और बस अब सबसे पहले डाला है इसमें मैंने चाट मसाला, इसके बाद लाल मिर्ची का पाउडर,
और ये है धनिया तो धनिया पाउडर भी थोड़ा सा डालती हूँ, भुना जीरा है और ये काली मिर्ची का पाउडर है। और ये है जो ख़ास इसका एक है इंग्रेडिएंट जो बहुत ही मस्त बना देता है इस पराठे को। ये मिर्ची का अचार के मसाला मैं डालती हूँ इसमें तो बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आप लोग नहीं डालते हैं तो डाल कर देखिएगा। तो बस ये मिर्ची का मसाला भी डाल दिया था और ये जो कट करके रखा था धनिया, मिर्ची और हरा हरा धनिया, ये सभी इसमें ऐड कर दिया, ऊपर से नमक भी डाल दिया है। तो इसमें कई लोग अदरक भी डालते हैं, अदरक मुझे इसमें अच्छा नहीं लगता तो वो मैंने स्किप कर दिया। अगर आपको पसंद हो तो आप डाल सकते हैं, लहसुन भी नहीं डालती हूँ मैं। तो बस अभी इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए कितना चटपटा सा और बहुत ही अच्छा मसालेदार एकदम आलू बनकर तैयार है स्टफिंग आलू की। तो बस अभी आलू बन आ, का पराठा बना लेती हूँ। तो जो ये मेथी का आटा गूंथ कर रखा था इसको लिया एक लोई और इसको बेल लेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको पूरा दिखा रही हूँ किस तरह से भरना है। जो बिगनर्स हैं उनके लिए है वैसे तो, और लेडीज़ सब घर में बनाती ही हैं, बहुत अच्छा बनाती हैं सभी। और इतनी प्रैक्टिस हो जाती है काम करते करते कि ये सब चीज़ें तो बहुत छोटी हो जाती हैं फिर। पर जो बिगनर्स होती हैं लेडीज़, न्यूली मैरिड होती हैं, उनके लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो वो सीख सकती हैं। तो यहाँ पर बेल लेना है और भरने में मैं कंजूसी बिल्कुल भी नहीं करती हूँ। जब भी कोई भी स्टफ्ड होता है पराठा, खूब अच्छे से भरती हूँ उसको। और आलू का पराठा, आलू तो वैसे भी अच्छे से भरी जाता है क्योंकि इसमें इतना मॉइस्चर नहीं होता है। एक आलू होता है जिस जो गीला गीला सा होता है, उसमें थोड़ी सी मुश्किल होती है। और आजकल तो आलू ना ये बिल्कुल सूखा सा होता है, ड्राई। तो बस यहाँ पर भर के बेल लिया था, अभी इसको सेक लूँगी लोहे के तवे पे। तो आज ना ब्रेकफास्ट तो जल्दी वाला हो गया था। जो भी घर में रखा हुआ होता है ना, ओट्स वगैरह दूध में पका के खा लेती हूँ। कभी कॉर्नफ्लेक्स होता है थोड़ा वो खा लेती हूँ, वैसे कम ही खाती हूँ कॉर्नफ्लेक्स वगैरह। पर जब कभी कभी ऐसा होता है कि बनाने का मन नहीं करता है, तब फिर उससे काम चल जाता है। और आज लंच में भी मेरा ना दाल सब्ज़ी इस तरह से कुछ भी करने का मन नहीं कर रहा था, झटपट वाला ही ये लंच मैंने सोचा बना लेती हूँ। तो इसके संग दही होगा, दही बहुत अच्छा लगता है आलू पराठे के संग, नहीं तो फिर दूध या चाय भी कोई ले सकता है, पर चाय मैं बहुत नहीं पीती हूँ, बस सुबह सुबह एक कप चाहिए होती है। सुबह तो थोड़ी सी क्वांटिटी ज़्यादा होती है। तो आज मेरा लंच यही होगा, आलू का पराठा, बहुत ही अच्छा, बहुत टेस्टी बना था।
तो बस ये घी लगा दिया है मैंने इसमें। और जो ताज़ा घी निकाला था ना वही लगा रही हूँ, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें। तो किनारों पे ना एकदम पतला बेलना चाहिए, नहीं तो ये मोटा फिर रह जाता है तो ये सिकता नहीं, कच्चा कच्चा सा अच्छा नहीं लगता है। और कोई भी चीज़ ना सिकी हुई अच्छी लगती है, चाहे भले ही वो मोटी क्यों ना हो, पर सिक जाएगी तो उसका टेस्ट फिर अच्छा हो जाता है। मुझे ना कच्ची चीज़ बिल्कुल भी पसंद नहीं है, हर चीज़ को मैं अच्छे से सेकती हूँ। भूनने वाली होती है, बिल्कुल लो फ्लेम पर उसको भूनती हूँ। जैसे बेसन का लड्डू हुआ या कोई इस तरह की चीज़ होती है ना, बहुत ही अच्छे से भून कर ही बनाती हूँ। हलवा हुआ तो अगर आप जल्दी जल्दी कर देंगे, भून लेंगे तो फिर अच्छा टेस्ट नहीं आता उसमें बिल्कुल भी। बहुत ही पेशेंस वाला काम होता है कुकिंग में, तभी अच्छा बनता है खाना। तो बस इस तरह से यहाँ पर मैंने सारे पराठे बना लिए थे। और इसमें ना घी अच्छा सा पड़ गया था, कुछ ज़्यादा ही, एकदम बढ़िया। लेकिन टेस्ट में तो फिर पराठा ऐसा ही अच्छा लगता है, खूब घी में सिका हुआ। पर हेल्थ कॉन्शियस है तो फिर वही थोड़ा कम ही खाना पड़ेगा। और एक एक सेक कर मैं रखती जा रही थी अभी। और ये देखिए एकदम एग्जैक्ट बिल्कुल सही पड़ा था इसका अंदाज़ा। मतलब जितना आलू बचा है, एक एक का ही आलू बचा था और एक का ही आटा बचा था यहाँ पर, वो मैंने सारा लास्ट में भरकर बना दिया है, तो कुछ भी बचा नहीं है। कई बार ऐसा होता है कि ज़रा सा आलू बच गया या आटा बच गया तो बड़ा फिर वो लगता है कि कहाँ रखो उसको ज़रा सा। और साथ के साथ ही ना मैं ये स्लैब भी साफ़ करती जा रही थी। और ये बर्तन तो अभी आज ज़्यादा नहीं हुए हैं, शाम को आएगी मेरी हेल्पर तो वो फिर धो देगी। और यहाँ पर ये जो दही रखा था मेरे पास, बहुत ज़्यादा नहीं था, जितना भी था उसका मैंने रायता बनाया है। बूंदी का रायता इसके संग अच्छा लगता है आलू के पराठे के संग। तो ये घर की बूंदी है, मतलब मैंने ही बनाई है घर पर। और ये दही था तो बस इसमें डाला है, थोड़ा सा नमक डाला है। वैसे चीनी भी पड़ती है पर मैंने चीनी नहीं डाली थी यहाँ पर। लाल मिर्ची, भुना जीरा, धन, धनिया है, हरा धनिया। तो ये फटाफट से ही भी तैयार हो गया था। बस ये लंच की थाली बिल्कुल बनकर तैयार है। बहुत ही टेम्पटिंग सा पराठा और बूंदी का रायता।
तो अभी लंच में दो पराठा मैं खाऊंगी और बाकी के बाकी के लोग खाएंगे मेंबर घर के। तो यहाँ पर मैं अपनी प्लेट लगा रही हूँ। तो मैंने पहले ना एक पराठा रखा था, लेकिन मुझे इतना अच्छा फिर लगा, फिर एक और लिया था, तो दो पराठे तो खाए लंच में। तो आपको मैं तोड़ कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितना अच्छे से भरा हुआ है पराठा और बहुत ही अच्छा बना था। और वैसे ना आ, होता क्या है, जैसे गर्मियों में जब मैं बनाती हूँ तो कसूरी मेथी डाल देती हूँ आलू में, लेकिन अभी आटे में मैंने मेथी डाली है इसलिए कसूरी मेथी आलू में नहीं डाली है, ज़रूरत ही नहीं थी। और पूरा उसका फ्लेवर आ रहा है मेथी का। और इसके बाद आ, मैंने रख दी थी यहाँ प्लेट अपनी खाना खाकर। तो अभी आ, मन हुआ कि कुछ मीठा भी खाऊं, तो ये तिल का लड्डू बनाकर रखा है, ये मैंने एक लिया था, ये खाने खाया है। और बस अभी मैं थोड़ी देर इधर उधर अपना घूमी हूँ, घर में जो भी फैला हुआ कुछ सामान थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाता है वो सही किया है। इसके बाद आराम किया था घर में। और अभी कंघी मैंने नहीं की थी तो वो करनी है मुझे, क्योंकि बाल ना मेरे इतने उलझे हुए थे, तो अभी खाना की सब तैयारी पहले कर ली थी। और यहाँ मेरा इनके साथ भी थोड़ा सा टाइम स्पेंड होता है। तो आप लोगों को मेरा ब्लॉग अच्छा लगता है, वीडियोस अच्छे लगते हैं, कुछ भी इंस्पायरिंग लगता है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। तो ये भी आलू का पराठा यहाँ खा रहा है। <laughs> और मैं आ गई थी अभी इधर दूसरी बालकनी में, तो इसमें ना धूप आती है इस टाइम। तो अब मैं यहाँ पर कंघी कर रही हूँ, बाल इतना ज़्यादा उलझा हुआ था और ऑयलिंग भी नहीं हुई है काफ़ी दिन से, तो पंद्रह दिन में हफ्ते में कभी ऑयल लगाती हूँ, वो भी नहीं लगाया है, कल देखती हूँ लगाऊंगी। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you for watching.